हेलो व्यूअर्स, तो आज सीखने वाले हैं measures of central tendency के बारे में। इस चैप्टर में हम लोग सीखेंगे एवरेज को कंप्यूट कैसे करेंगे। सो, इस चैप्टर में हम लोग को कंप्यूट करना होता है एवरेज, इसको फाइंड आउट करना होता है, इसी के बारे में हम लोग सीखेंगे। तो एवरेज को कंप्यूट हम लोग दो प्रकार से करते हैं। एक करते हैं हम लोग मैथमेटिकल से, ठीक है, एक करते हैं मैथमेटिकल से और एक दूसरा करते हैं आपको पोजिशनल से। इस प्रकार से हम लोग एवरेज फाइंड आउट करते हैं। तो इस चैप्टर में हम लोग एवरेज फाइंड आउट करना सीखेंगे, एक मैथमेटिकल प्रोसेस से, एक पोजिशनल प्रोसेस से, ठीक है। दो प्रकार से हम लोग एवरेज फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैथमेटिकल से भी हम लोग क्या करते हैं, क्या क्या फाइंड फाइंड आउट करेंगे। एक arithmeticmean से फाइंड आउट कर सकते हैं एवरेज, दूसरा फाइंड आउट कर सकते हैं Geometric mean से, Geometric mean से, और तीसरा कर सकते हैं हम लोग Harmonic mean से। ये तीन प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, फाइंड आउट कर सकेंगे मैथमेटिकल एवरेज। हम लोग ये तीनों सीखेंगे, ठीक है। पूरा कंसेप्ट सिखाने वाला हूँ, तो धैर्य से अंत तक सीखिएगा, विथ एग्जाम्पल सिखाऊंगा full concept. पोजिशनल को हम लोग पोजिशनल में क्या सीखते हैं, ये दो प्रकार का होता है। एक मीडियन से हम लोग फाइंड आउट करते हैं एवरेज, और एक फाइंड आउट करते हैं हम लोग मोड से, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग फाइंड आउट करते हैं। Measure of central tendency में हम लोग को एवरेज के बारे में पढ़ते हैं। एवरेज दो प्रकार से निकाल सकते हैं, दो टाइप से निकलता है, एक मैथमेटिकल से, एक पोजिशनल से, ठीक है। मैथमेटिकल एवरेज हम लोग निकालते हैं एक arithmeticmean से, एक Geometric mean से, एक Harmonic mean से। उसी तरह से पोजिशनल एवरेज किस तरह से निकालते हैं, मीडियन से, एक मोड से। आज सीखने वाले हैं arithmeticmean के बारे में, ठीक है। arithmeticmean के बारे में। ये arithmeticmean को सिंपली हम लोग मीन भी बोला जाता है, ठीक है। अगर सिंपली मीन बोला जाए तो समझना कि हम लोग को arithmeticmean बोला गया है निकालने के लिए। और ये arithmeticmean जो है, ये arithmeticmean जो है, ये भी तीन टाइप से फाउंड आउट होता है। तीन प्रकार से हम लोग निकाल सकते हैं। एक निकाल सकते हैं डायरेक्ट मेथड से, ठीक है। एक निकाल सकते हैं एज्यूम meanmethod से, एज्यूम meanmethod से, और एक निकाल सकते हैं हम लोग step deviationmethod से, ठीक है। तो आज हम लोग arithmeticmean के बारे में सीखेंगे पूरा कंसेप्ट। तो पहला जो है हम लोग arithmeticmean direct method से निकालेंगे, एज्यूम meanmethod से निकालेंगे, step deviationmethod से निकालेंगे।
तो पहले हम लोग डायरेक्ट मेथड सीख लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट मेथड पहले सीख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डायरेक्ट मेथड। अब डायरेक्ट मेथड से हम लोग जब निकालेंगे तो एक इंडिविजुअल सीरीज़ का मीन निकालेंगे, एक डिस्क्रीट सीरीज़ का, एक कंटिन्यूअस सीरीज़ का। यहाँ पे देख सकते हैं इंडिविजुअल सीरीज़ है ये, ठीक है, ये डिस्क्रीट सीरीज़ है और नीचे का जो है वो कंटिन्यूअस सीरीज़ है। ये तीनों का हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट मेथड से मीन निकालेंगे। तो चलिए इंडिविजुअल सीरीज़ का पहले मीन निकाल लेते हैं। तो ये इंडिविजुअल सीरीज़ है, डायरेक्ट मेथड से निकाल रहा हूँ मीन, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, इस प्रकार को हमको लेट कर लेंगे, इसको एक्स मान लेंगे। एक्स इक्वल टू कितना है, थ्री टू वन फाइव फोर है, three comma two one comma five four है। तो इसको जोड़ देंगे हम लोग, पूरा को जोड़ देंगे, समेशन एक्स हो जाएगा three plus two plus one plus five plus four, three two five plus one six five eleven plus four fifteen हो जाएगा, ठीक है। हमारा यन जो है, यन बोले तो वन टू थ्री फोर फाइव है, ठीक है। तो हमारा जो मीन आएगा इसका फॉर्मूला होता है सिग्मा एक्स बाई एन। तो सिग्मा एक्स कितना है फिफ्टीन, एन कितना हमारा फाइव, तो हमारा आ जाएगा मीन थ्री। तो इंडिविजुअल सीरीज़ का हम लोग मीन इस तरह से निकाल सकते हैं। अब चलेंगे हम लोग डिस्क्रीट सीरीज़ की तरफ। ये हमारा डिस्क्रीट सीरीज़ है, ठीक है। तो दो नंबर का जो है हमारा डिस्क्रीट सीरीज़ है, तो इसका मीन निकालने के लिए आपको सिखा देता हूँ मैं, ठीक है। तो इसका मीन निकालने के लिए क्या करेंगे, टेबल बना लेंगे, एक एक एक्स का टेबल बनाएंगे और एक एफ का टेबल बनाएंगे। एक्स कितना है थ्री टू फाइव सेवन, तो यहाँ लिख देंगे थ्री टू फाइव सेवन लिख देंगे। एफ हमारा कितना है फोर वन थ्री टू, और एक टेबल बनाएंगे एफ एक्स का, इसको इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व, टू वन जा टू, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सेवन टू जा फोर्टी, ठीक है। इस तरह से टेबल हम लोग बना लेंगे। इस तरह से टेबल बनाने के बाद हम लोग इसको जोड़ना पड़ता है, समेशन एफ एक्स हो जाएगा, तो इसको जोड़ देंगे twelve plus two fourteen, fourteen plus fifteen twenty nine, twenty nine plus ten thirty nine plus four कितना हो जाएगा आपका फोर्टी थ्री हो जाएगा। तो फोर्टी थ्री हो गया। और यन बोले तो हमारा कितना हो जाएगा, इसको काउंट कर देंगे four plus one five plus three eight plus two ten. तो हमारा जो मीन होगा इसका sigma summation F X by N होता है फार्मूला। सो यहाँ पे कितना है समेशन एफ एक्स कितना हमारा फोर्टी थ्री, एन हमारा कितना है टेन, तो यहाँ से हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर पॉइंट थ्री। डिस्क्रीट सीरीज़ का हम लोग निकाल चुके हैं, हम लोग डायरेक्ट मेथड सीख रहे हैं। अब डायरेक्ट मेथड से हम लोग निकालेंगे कंटिन्यूअस सीरीज़ का मीन कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो कंटिन्यूअस सीरीज़ का जो निकालेंगे तो ये कंटिन्यूअस सीरीज़ है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, सी फिर से एक टेबल बनाना होता है, एक सी आई का टेबल बना लेंगे, एक एफ का टेबल बना लेंगे और सी आई में जितना है उस तरह से लिख देंगे zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty. F कितना है हमारा थ्री वन टू फोर, तो लिख देंगे थ्री वन टू फोर। अब कंटिन्यूअस सीरीज में क्या करना होता है, हम लोग को मिड वैल्यू निकालना होता है, ठीक है। तो मिड वैल्यू, मिड वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। हम लोग एक्स देते हैं इसका नेम, तो इसका मतलब क्या होता है मिड वैल्यू का आपको बता दूं, अपर लिमिट, ठीक है। अब इसका जो फार्मूला होता है आप लोग को पता हो या ना हो, मैं बताना चाहता हूँ। इसको, इसको जोड़ के डिवाइडेड टू करना होता है, lower limit plus upper limit by two करिए या upper limit plus lower limit by two करिए। इसको, इसको जोड़ देंगे zero plus ten by two करेंगे तो फाइव, इसको, इसको जोड़ देंगे डिवाइडेड टू करेंगे तो twenty plus thirty, twenty plus ten thirty by two बोले तो पंद्रह, फिफ्टीन। इसको, इसको जोड़े डिवाइडेड टू करे, thirty plus twenty fifty by two बोले तो twenty five, thirty plus forty seventy, seventy by two करेंगे तो थर्टी फाइव हमारा आ जाएगा। तो एक और टेबल बनाना होता है एफ एक्स का। अब इसको, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फिफ्टीन, इसको, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो फिफ्टीन, फिर इसको, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा फिफ-, फिफ्टी, और इसको, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन फोर्टी, ठीक है। इस तरह से हम लोग टेबल कंप्लीट कर लेंगे। इसमें क्या करना होता है, समेशन एफ एक्स करना होता है। समेशन बोले तो ये सबको जोड़ देंगे, fifty fifty thirty plus fifty one eighty, one eighty plus one forty कितना हो गया आपको टू ट्वेंटी हो जाएगा। तो यहाँ से टू ट्वेंटी लिख सकते। टू ट्वेंटी लिखने के बाद हमारा यन कितना हो गया, इस समेशन एफ को यन बोलते हैं, इसको, इसको सबको जोड़ दे, three plus one four, four plus two six, six plus four ten, ten हो गया था हमारा जो फार्मूला होता है। और मीन का summation F X by N होता है कंटिन्यूअस सीरीज में, टू ट्वेंटी बाई एन कितना है टेन, तो इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी टू। तो हम इस तरह से हम लोग मीन निकाल सकते हैं डायरेक्ट मेथड से, इंडिविजुअल सीरीज का, डिस्क्रीट सीरीज का, कंटिन्यूअस सीरीज का। तो आइए चलते हैं हम लोग दूसरे क्वेश्चन की तरफ। हम लोग डायरेक्ट मेथड सीख चुके हैं, अब सीखने वाले हैं एज्यूम मीन मेथड से। एज्यूम मीन मेथड से भी हम लोग क्या करेंगे, यही बात सब सीखेंगे, आप लोग को बता दूं। हम लोग अब सीखने वाले हैं एज्यूम मीन मेथड से। डायरेक्ट मेथड हम लोग सीख चुके हैं, अब सीखने वाले हैं assume mean method. So assume mean method, इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, एक सीखेंगे इंडिविजुअल सीरीज का मीन कैसे निकालेंगे, ठीक है, इंडिविजुअल का एक सीखेंगे, एक डिस्क्रीट का सीखेंगे और एक कंटिन्यूअस का सीखेंगे, ठीक है।
ठीक है, ये हम लोग सीख लेंगे। एक इंडिविजुअल सीरीज का सीखेंगे, एक डिस्क्रीट सीरीज, एक कंटिन्यूअस सीरीज का एज्यूम एज्यूम मीन मेथड से सीखेंगे। तो क्वेश्चन हम लोग फिर से वही लेते हैं, सबका आंसर सेम ही आएगा, किसी भी मेथड से निकाले सबका आंसर सेम ही आता है, आपको ये याद रखना है। ठीक है, तो हम लोग चेक करेंगे, वही क्वेश्चन लेकर चेक करेंगे, इसलिए मैंने वही क्वेश्चन रखा आपको। तो हम लोग एज्यूम मीन मेथड को इंडिविजुअल सीरीज है इसका निकालेंगे। पहले थोड़ा अच्छे से मैं इसको अरेंज कर देता हूँ। तो एज्यूम मीन मेथड से हम लोग निकाल रहे हैं इंडिविजुअल सीरीज का। तो ये इंडिविजुअल सीरीज का क्वेश्चन है, इसको क्या करेंगे, एक्स मान लेंगे। एक्स कितना है हमारा, थ्री टू वन फाइव फोर, इस तरह से हम लोग मान लेंगे। ये जो क्वेश्चन था हमारा इस तरह से हम लोग मान लेंगे, इंडिविजुअल सीरीज का जो क्वेश्चन था उस। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक मानेंगे d is equal to x minus a का टेबल बना लेंगे। एज्यूम मीन मेथड में क्या होता है, आपको एक एज्यूम करना होता है मीन, मतलब एक मीन एज्यूम करना होता है। आप कोई भी मीन एज्यूम कर सकते हैं, आप थ्री भी एज्यूम कर सकते हैं, इस एक्स में कोई भी नंबर एज्यूम कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ टू को। ठीक है, इसको मैं एज्यूम करता हूँ ए मान लेता हूँ। तो डी निकालते वक्त एक्स माइनस ए कर लेंगे, फॉर्मूला है। ठीक है, ये डी बोले तो d equal to x minus a कर लेंगे। एक्स हमारा कितना है थ्री माइनस ए कितना माने हुए हैं टू, तो हमारा कितना हो जाएगा वन। उसी तरह से एक्स कितना है हमारा टू, ए कितना माने हुए हैं टू, इधर से कितना हो जाएगा जीरो। एक्स हमारा कितना है वन, ए कितना माने हुए हैं टू, तो कितना हो जाएगा माइनस वन। उसी तरह से हमारा एक्स कितना है फाइव, एज्यूम किए हुए हैं टू, ये हो जाएगा थ्री। हमारा एक्स फोर है, एज्यूम टू किए हुए हैं तो हमारा आ जाएगा टू। आप कोई भी नंबर एज्यूम कर सकते हैं, यहाँ पे वन भी कर सकते हैं, थ्री भी कर सकते हैं, फाइव भी कर सकते हैं। अगर वन करेंगे एज्यूम तो थ्री माइनस वन करिएगा, two minus one, one minus one, five minus one, four minus two करिएगा। अगर फाइव एज्यूम करते हैं तो three minus five, two minus five, one minus five, five minus five, four minus five करिएगा। इस तरह से हम एज्यूम कर लेते हैं। अब इसका मतलब होता है समेसन एक्स माइनस ए, हमारा जो एक्स माइनस ए आया हुआ है इसको जोड़ देंगे, वन माइनस वन दिए तो कट गया, one minus one three two five, सिर्फ पाँच बच जाएगा। ठीक है, हमारा एन जो है, हमारा एन जो है इसको काउंट कर लेंगे, one two three four five n है, हमारा फाइव है। तो जो हमारा आंसर आएगा एक्स बार इक्वल टू, इसका मैं फार्मूला क्या होता है, a plus summation x minus a by n होता है फार्मूला। ठीक है, आप कौन सा सीख रहे हैं, एज्यूम मीन मेथड सीख रहे हैं इंडिविजुअल सीरीज का, तो आपको ये फार्मूला होता है। तो ए कितना माने हुए हैं two plus summation x minus a, हमारा जो है समेसन एक्स माइनस ए कितना आया हुआ है फाइव, तो समेसन नहीं लिख के सिर्फ लिख सकते हैं फाइव बाई एन हमारा कितना है फाइव, तो ये ये कितना हो जाएगा वन, टू प्लस वन हमारा कितना हो जाएगा, थ्री आ जाएगा। इससे पहले भी हम लोग निकाले थे तो कितना आया था, थ्री आया, थ्री है ये आया था आंसर, अभी भी थ्री आया। तो आपको चेक करना हो तो यहाँ पे मैं चेक करा देता हूँ। डायरेक्ट मेथड से हम लोग इंडिविजुअल सीरीज का निकाले थे तो थ्री आया था, यहाँ पे भी हमारा थ्री आया। तो हम लोग इंडिविजुअल सीरीज सीख चुके हैं। अब डिस्क्रीट सीरीज की तरफ चलते हैं एज्यूम मीन मेथड से। एज्यूम मीन मेथड से डिस्क्रीट सीरीज के चल, तरफ चलते हैं। तो फिर से हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन ले लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन वही है, इसका भी आंसर हम लोग सेम टू सेम निकालने के कोशिश करेंगे। आंसर सेम ही आएगा, कभी गलत नहीं आता है। तो ये एज्यूम मीन मेथड से सीख रहे हैं। और एक्स है, एक्स का एक टेबल ले लेंगे, एक एफ है तो एक एफ का टेबल ले लेंगे, लिख देंगे यहाँ पे three two five seven. F कितना है, फोर वन थ्री टू है हमारा, इस तरह से लिख देंगे हम लोग मज़े से, ठीक है। उसके बाद फिर से हम लोग क्या करेंगे, D equal to X minus A का एक टेबल बना लेंगे। और हम लोग इसमें क्या करना होता है, एक्स में कोई भी एक एज्यूम कर लेते हैं हम लोग, इसको एज्यूम कर लेंगे ए। आपका एज्यूम करना है तो ए इसको एज्यूम कर सकते हैं, इसको एस कर सकते हैं, इसको कर सकते हैं, आपका मन है। तो हमारा एक्स कितना है थ्री, ए कितना है थ्री, ठीक है। सब में माइनस ये, अब क्या करते हैं यहाँ पे टू है, टू माइनस थ्री कर देंगे, इसी तरह फाइव माइनस थ्री कर देंगे, सेवन माइनस थ्री कर देंगे, क्योंकि ए हम लोग थ्री माने हुए हैं, इस तरह से कर देंगे। थ्री माइनस थ्री हो जाएगा जीरो, हमारा यहाँ से हो जाएगा जीरो, और टू माइनस थ्री हो जाएगा minus one, five minus three हो जाएगा टू, सेवन माइनस थ्री हो जाएगा हमारा फोर। इसको अब क्या करेंगे, समेशन कर देंगे, एक्स माइनस ए का समेशन करेंगे तो इस सबको जोड़ देंगे, zero minus one plus two, four plus two six, six minus one एक आ गया फाइव, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग कर रहे थे तो इस तरह से अभी नहीं करना है आपको। ये तो किसका है, ये तो हम लोग डिस्क्रीट सीरीज़ का कर रहे हैं। डिस्क्रीट सीरीज़ में आपको एक और करना पड़ता है। आप क्या करेंगे, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। आपको इसको एफ और डी को मल्टीप्लाई करना होता है, F into X minus A को मल्टीप्लाई करना होता है, या एफ इंटू डी लिख सकते हैं या फिर F into X minus A कर सकते हैं। अर्थात आप इसको इसको मल्टीप्लाई करते four into zero four, one into minus one minus one, three two जा सिक्स, फोर टू जा एट, इस तरह से करेंगे। इसके बाद sigma F X minus A का टेबल लेंगे, तो सिग्मा और समेशन एफ बोलेंगे, इसको जोड़ देंगे, सिक्स प्लस एट कितना होगा फोर्टीन, फोर्टीन माइनस वन हमारा आ जाएगा थर्टीन, और इसको जोड़ देंगे तो हमारा यन आ जाएगा। समेशन एफ को जोड़ेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, यन आ जाएगा। Four plus one five, five plus three eight plus two ten, ठीक है। तो अब क्या होता है डिस्क्रीट सीरीज में, इसका फॉर्मूला क्या होता है आपको बता दूं, एक्स वही होगा, सिर्फ इसमें क्या होता है summation F X minus A by N हो जाएगा। तो ए हमारा कितना है यहाँ पे, ए कितना एज्यूम किए हुए हैं, थ्री एज्यूम किए हुए हैं, three plus summation F X minus A कितना है थर्टीन, एन हमारा टेन है, तो हमारा कितना आ जाएगा three plus thirteen by ten बोले तो वन पॉइंट थ्री आ जाएगा फोर पॉइंट थ्री। इससे पहले हम लोग निकाले थे तो हमारा फोर पॉइंट थ्री ही आया था, डायरेक्ट मेथड से यहाँ पे देख सकते हैं, ये हम लोग डायरेक्ट मेथड से निकाले थे फोर पॉइंट थ्री आया था, अभी भी फोर पॉइंट थ्री ही आया है। इस तरह से निकाल सकते हैं। अब चलते हैं आप लोग को कंटिन्यूअस सीरीज़ की तरफ, ठीक है। डिस्क्रीट सीरीज़ का कंटिन्यूअस सीरीज़ कैसे निकालेंगे, I mean to say assume mean method का कंटिन्यूअस सीरीज़ कैसे निकालेंगे, चलिए आइए जानते हैं इसको, ठीक है। एज्यूम मीन मेथड का कंटिन्यूअस सीरीज सीख रहे हैं, तो यहाँ पे देख रहे हैं सी आई दिया हुआ है तो सी आई लिख लेंगे, एक एफ दिया हुआ है एफ लिख लेंगे। तो इसी तरह से zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty लिख लेंगे। एफ हमारा जितना है वो लिख लेंगे, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, आपको मिड वैल्यू निकालना होता है। सो मिड वैल्यू निकाल लेंगे, मिड वैल्यू, ठीक है। मिड वैल्यू का नाम देंगे एक्स, मिड वैल्यू इसका इसको जोड़ दे डिवाइडेड टू करे तो फाइव आ जाएगा, इसको इसको जोड़ दे डिवाइडेड टू करे तो twenty plus ten thirty by two कितना आ जाएगा फिफ्टी आ जाएगा, इसको जोड़े डिवाइडेड टू करे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, इसको दोनों को जोड़े डिवाइडेड टू करे तो हमारा आ जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। अब इसमें क्या करना होता है आपको, फिर से D equal to X minus A करना होता है। ये टेबल है, ठीक है। ये हमारा एक्स है, इसमें से एक मीन मान सकते हैं आप लोग, आपको जो मानना है मीन वो आप लोग मान ले। मैं इसमें किसको मान लूँ, अभी मैं मान लेता हूँ फिफ्टीन को, एक ए इसको मान लेता हूँ ए, ठीक है, इसको ए मान लेता हूँ। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, फाइव माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। एक्स हमारा फाइव है, ए फिफ्टीन है, इसी तरह से फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, इसी तरह से ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। तो फाइव माइनस फिफ्टीन करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, फाइव माइनस फिफ्टीन करेंगे तो माइनस टेन आ जाएगा। अब fifteen minus fifteen zero, twenty five minus fifteen ten और थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन हमारा ट्वेंटी कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, इस तरह से। अब इसमें क्या करना होता है आपको बता दूं, अब इसको अब इसको मल्टीप्लाई करना होता है, इसका टेबल बना लेंगे, एफ एक्स माइनस ए का टेबल बना लेंगे, तो थ्री इंटू माइनस टेन हमारा आ जाएगा minus thirty, one into zero zero, two into ten twenty, four into twenty हमारा आ जाएगा, फोर इंटू ट्वेंटी आ जाएगा एट्टी, ठीक है। तो अब फिर से इसको क्या करेंगे, समेशन कर देंगे, summation F X minus A, इसको जोड़ देंगे, eighty plus twenty hundred minus thirty कितना हो जाएगा सेवेंटी, और इस ये इसको जोड़ देंगे तो हमारा यन आ जाएगा, ठीक है। तो यन कितना आ जाएगा, चार दो छः, four plus two six plus one seven plus three ten आ जाएगा। तो हमारा जो एक्स बार है इसका फॉर्मूला होता है A plus summation X minus A, F छूट रहा है, F X minus A by N है, ए हमारा कितना माने हुए हैं fifteen plus summation F X minus A कितना हुआ है सेवेंटीन, एन कितना है टेन, तो कितना आ जाएगा फिफ्टीन प्लस सेवन हमारा आ जाएगा यहाँ से ट्वेंटी टू आंसर आ जाएगा, ठीक है। इससे पहले भी हम लोग ट्वेंटी टू निकाले थे डायरेक्ट मेथड से, यहाँ पे देख सकते हैं कंटिन्यूअस सीरीज का यहाँ पे ट्वेंटी टू ही आया था कंटिन्यूअस सीरीज का डायरेक्ट मेथड से, अभी भी ट्वेंटी टू आया, ठीक है। तो इतना समझ गए होंगे। तो आप फिर से आते हैं क्वेश्चन की तरफ।
आपने डायरेक्ट मेथड सीखा, एज्यूम मेथड सीखा, डायरेक्ट मेथड सीखा आपने इंडिविजुअल, डिस्क्रीट, कंटिन्यूअस का, इसका भी डिस्क्रीट कंटिन्यूअस का भी सीखा, डिस्क्रीट का भी सीखा, कंटिन्यूअस और इंडिविजुअल का भी सीखा। अब सिखाने वाला हूँ स्टेप डेविएशन मेथड का। स्टेप डेविएशन मेथड सिर्फ कंटिन्यूअस में होता है, आपको इंडिविजुअल और डिस्क्रीट में नहीं होता, आपको समझना है, ठीक है। तो जिस स्टेप डेविएशन मेथड सिर्फ आपको कंटिन्यूअस सीरीज में ही मिलेगा, याद रखना है। ये स्टेप डेविएशन मेथड सिखाने वाला हूँ अब से, ठीक है। तो ये स्टेप डेविएशन मेथड से आप लोग को सिखा देता हूँ। तो हम लोग सीखने वाले हैं अब स्टेप डेविएशन मेथड, ठीक है। स्टेप डेविएशन मेथड सीखने वाले हैं। ये आपको इंडिविजुअल में नहीं होता है, डिस्क्रीट में नहीं होता है, कंटिन्यूअस में सिर्फ होता है। तो चलिए सीखते हैं। यहाँ पे क्या है, क्लास इंटरवल है, सी आई दे देंगे और एक एफ है, एफ दे देंगे। तो हमारा जो क्लास इंटरवल है वो जीरो टू टेन है, ten to twenty, twenty to thirty and thirty to forty है। एफ कितना हमारा थ्री वन टू फोर है। तो इस तरह से लिख लेंगे। इसके बाद हम लोग को मिड वैल्यू निकालना होता है, मिड वैल्यू निकालना होता है। मिड वैल्यू को एक्स मान देंगे, मिड वैल्यू इसको इसको जोड़े, डिवाइडेड टू करे five, fifteen, twenty five, thirty five. इसको पहले हम लोग मिड वैल्यू आपको सिखा दिया है, तो आप निकाल लीजिएगा। इसको दोनों को जोड़े, डिवाइडेड टू करे, इसको जोड़े, डिवाइडेड टू करे, इसको जोड़े, डिवाइडेड टू करे, दोनों को जोड़े, डिवाइडेड टू करे, तो आ जाएगा मिड वैल्यू। मिड वैल्यू के बाद हम लोग को वही D equal to X minus A का टेबल बनाएंगे एक, ठीक है। तो फिर से हम लोग को क्या करना है, इसमें एक ए मान लेना है, एज्यूम करना है। मैं इसको मान लेता हूँ, आप किसी भी नंबर को मान लीजिएगा, ट्वेंटी फाइव को मान सकते हैं, थर्टी फाइव को ए मान सकते हैं। जिसको मानिएगा उसमें से एक्स से घटा दीजिएगा। तो यहाँ फाइव माइनस फिफ्टीन कर देंगे, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन कर देंगे, ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन कर देंगे, थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन कर देंगे, ठीक है। ये जिसको मानेंगे इसमें से सबको घटा देना है। ये हमारा टेन आ जाएगा, माइनस टेन आ जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। और ये हमारा ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन करेंगे तो टेन आ जाएगा, और ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक और टेबल बनाना होता है डी डैश का, और इसका फॉर्मूला आता है डी बाई आई, ठीक है। ये डी बाई आई बोले तो डी हमारा ये हो गया, आई बोले तो इसका इसका डिफरेंस कितना है, क्लास इंटरवल का डिफरेंस कितना है, ten minus zero ten difference है, सारे का डिफरेंस कितना है, क्लास इंटरवल का डिफरेंस कितना है। Upper limit minus lower limit करेंगे तो टेन माइनस जीरो टेन आ जाएगा, ट्वेंटी माइनस टेन टेन ही आएगा, ट्वेंटी थर्टी माइनस ट्वेंटी टेन ही आएगा, फोर्टी माइनस थर्टी टेन ही आएगा। ये आई बोले तो टेन है, अर्थात डी बाई टेन लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ ट्वेंटी टू फोर्टी होता तो फोर्टी माइनस ट्वेंटी बीस हो जाता ना, तो यहाँ पे डी बाई ट्वेंटी लिखते हैं, ठीक है। इस तरह से टेबल आप लोग बना लीजिएगा। तो डी कितना हमारा माइनस टेन है, बाई टेन हमारा कितना आ जाएगा, माइनस टेन बाई टेन कर सकते हैं। इसी तरह से जीरो बाई टेन कर सकते हैं, इसी तरह से टेन बाई टेन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर टेन से डिवाइड करना है, ये ट्वेंटी है, डिवाइडेड टेन करना है। इस तरह से हम लोग कर सकते हैं। तो minus ten by ten minus one आ जाएगा, इसका जीरो आ जाएगा, इसका वन आ जाएगा, इसका टू आ जाएगा। अब क्या करेंगे, इसको अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो एफ इंटू डी डैश को मल्टीप्लाई करना है, तो three into minus one minus three, ठीक है। इसको, इसको मल्टीप्लाई करना है, three into minus one minus three, one into zero, one into zero zero आ गया, टू इंटू वन टू हो जाएगा, फोर टू जा एट आ जाएगा, ठीक है। अब इसको समेशन कर देंगे, समेशन एफ डी डैश कर देंगे, तो हमारा minus three plus zero minus three plus two minus one plus eight हमारा सेवन आ जाएगा, इसको समेशन करेंगे तो, ठीक है। एन बोले तो हमारा कितना है, जोड़ देंगे चार तीन four two six seven three ten, ten है। और इसका फार्मूला वही इस तरह से होता है, A plus summation F D dash by N into I होता है, ठीक है। तो ए हमारा कितना एज्यूम किए हुए थे, ए, ए, ए हमारा पंद्रह एज्यूम किए थे, यहाँ पे फिफ्टीन लिख देंगे, plus sigma F D dash कितना है, सेवन है, सेवन है, बाई एन हमारा टेन है, टेन लिख देंगे। आई कितना है, आई हम लोग का टेन है, यहाँ पे टेन है, क्लास इंटरवल कितना है, इसका डिफरेंस कितना है, टेन ही है ना, तो हम लोग यहाँ पे टेन लिख देंगे, ये काट देंगे तो फिफ्टीन प्लस सेवन कितना आ जाएगा, ट्वेंटी टू। इस तरह से हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे। तो हम लोग अर्थमेटिक मीन समझ चुके हैं। अब Geometric mean, Harmonic mean और मीडियन, मीडियन मोड सीखना हो तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा लाइक कमेंट किए, सब्सक्राइब किए और चैनल को सब्सक्राइब किए, और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मैं Geometric mean का भी बना दूंगा। तो इसके लिए आप लोग कमेंट करें, सर Geometric mean का भी सभी बना दे, Harmonic mean का भी बना दे, ठीक है, तो मैं बना दूंगा। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, तभी जाकर मैं ये बनाऊँगा, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना, अपना ही चैनल है समझ के। कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करना, ठीक है। चलता हूँ, फिर मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए टाटा बाय बाय।